What's up everyone, welcome back to the channel. तो गाइस हम लोग ऑलरेडी कवर कर चुके हैं हमारा कॉस्ट तक का सारा काम। अब बारी आ गई है प्रोडक्शन की, और प्रोडक्शन पूरा करते ही हमारा ये यूनिट भी कंप्लीट हो जाएगा। फिर हमारे पास बस बचेंगे चार chapters, introduction, demand, consumers equilibrium, elasticity of demand, और पूरा Micro economics हमारा खत्म। तो आइए जल्दी से शुरू करते हैं प्रोडक्शन। This is day 7। जाके कमेंट्स पे अटेंडेंस लगाओ और फिर आके मेरे साथ साथ रिवीजन करो। चलिए जल्दी से लेट्स बिगिन। तो बच्चों चैप्टर का नाम क्या है? Production function. प्रोडक्शन फंक्शन का मतलब हम प्रोडक्शन और उससे रिलेटेड जितने भी फैक्टर्स हैं उन सब के बारे में इसमें स्टडी करते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास होता है प्रोडक्शन। क्या होता है? बहुत सिंपल है, इनपुट से आउटपुट जो प्रोड्यूस हुआ है उसको प्रोडक्शन बोलते हैं। आपको कोई भी सामान बनाना है, रॉ मटेरियल से फिनिश गुड बनाना पड़ेगा ना। ये जो आपके सामने बोर्ड दिख रहा है, ये बोर्ड भी कुछ ना कुछ रॉ मटेरियल से बना है, रॉ मटेरियल से फाइनल आउटपुट बना है, तो उसको प्रोडक्शन बोलते हैं। To manufacture shoes we need various inputs, जैसे leather, nails, land, labour, capital, बहुत सारी चीजें चाहिए होती हैं। मेनली फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन के यूज से कोई भी सामान बनता है। अब हमारे पास आता है प्रोडक्शन फंक्शन क्या है। तो प्रोडक्शन फंक्शन बोल रहा है ये सिंपली एक एक्सप्रेशन है जिसके अंदर हम लोग लिख रहे हैं कि किस तरीके से टेक्नोलॉजी को यूज करके इनपुट से आउटपुट बना है। आउटपुट का मतलब जो फाइनल आपने चीज बनाई है, इनपुट का मतलब जितने भी फैक्टर्स यूज हुए हैं, चाहे वो लैंड हो, लेबर हो, कैपिटल हो, रॉ मटेरियल हो, एंटरप्रेन्योर हो, जितनी भी चीजें लगी हैं वो सब इधर लिख देते हैं। तो सिंबॉलिकली ये O stands for output, X वो यूनिट है जो बनाया है, और functional relationship, F is the functional relationship या टेक्नोलॉजिकल रिलेशनशिप, इनपुट 1 2 3 4 जितने भी यूज हुए हैं, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, बस लिखना आना चाहिए। इट रेफर्स टू, अब क्या आ रहा है हमारे पास, शॉर्ट रन। अब देखो बच्चों हमारे पास आ रहा है short run, long run, variable factors, fix factors. देखो ये चारों तुम्हें ना एक साथ पढ़ने हैं। सर क्या है शॉर्ट रन, क्या है लॉन्ग रन, क्या है फिक्स फैक्टर, क्या है वेरिएबल फैक्टर। देखो इसको पढ़ने के लिए मैं यहां पे लिखता हूं क्योंकि ये ना बच्चों इंटर रिलेटेड है। Short run, long run, variable factor, fix factor. तो ये क्या होते हैं बच्चों, शॉर्ट रन, लॉन्ग रन क्या होते हैं, वेरिएबल, फिक्स फैक्टर, ये मैं आपको बताने वाला हूं। देखो शॉर्ट रन एक ऐसा पीरियड होता है जिसके अंदर आप सारे फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन चेंज नहीं कर सकते हो। जैसे मैं एज्यूम कर रहा हूं कि मेरे पास जो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है वो है लैंड, लेबर, लैंड लग रहा है मेरा, लेबर लग रहा है, इलेक्ट्रिसिटी लग रहा है, ठीक है, रॉ मटेरियल लग रहा है, बहुत सारा पैसा लग रहा है इस सब सामान पे, और मेरा खुद का एफर्ट लग रहा है, दैट इज एंटरप्रेन्योर। तो मैं ये मान रहा हूं कि ये सारे फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है। अब कौन फोन कर रहा है भाई? अब मेरे पास सडनली कोई ऑर्डर आ जाता है, ठीक है, मेरे पास सडनली कोई ऑर्डर आता है और उस ऑर्डर में मुझे बहुत बड़ा सा एक टारगेट मिल गया कि भैया ये भी आपको बेचना है और ये आपको अगले तीन दिन में बना के देना है। अब देखो यार, अगले तीन दिन में मैं लैंड कहां से लेके आऊं, लेबर कहां से लेके आऊं, बिजली तो चलो ज्यादा लग जाएगी, ये अरेंज हो जाएगा, लेबर भी शायद अरेंज हो जाए, शायद ना हो, ठीक है, रॉ मटेरियल कहां से इकट्ठा करूं इतनी जल्दी, कैपिटल कहां से लाऊं, एफर्ट चलो मैं भी लगा दूंगा। तो मेरे पास इतना टाइम है जहां पे कुछ फैक्टर्स चेंज हो सकते हैं, कुछ चेंज नहीं हो सकते, है ना। तो शॉर्ट रन एक ऐसा पीरियड होता है बेटा जिसके अंदर आप आउटपुट जो है वो चेंज तो हो जाएगा, लेकिन वो चेंज होगा by changing only variable factors. सिर्फ क्या चेंज करने से? वेरिएबल फैक्टर्स। अब सर ये वेरिएबल फैक्टर्स कौन से हैं? वेरिएबल फैक्टर्स वो फैक्टर्स होते हैं बेटा जो शॉर्ट रन में चेंज हो जाएंगे, समझे? तो शॉर्ट रन एक इतना समय है आपके पास, एक ऐसा टाइम पीरियड है जिसके अंदर आउटपुट तो चेंज होगा, लेकिन वो चेंज होगा by changing only variable factors. कुछ फैक्टर्स चेंज हो ही नहीं पाएंगे। सर कौन से फैक्टर्स चेंज नहीं हो पाएंगे? जो फैक्टर्स चेंज नहीं हो पाएंगे उनको बोल देते हैं फिक्स्ड फैक्टर्स। तो सर सबसे पहला डिफरेंस हमें यही क्लियर हो गया कि वेरिएबल फैक्टर्स कौन से होते हैं और फिक्स्ड फैक्टर्स कौन से होते हैं। तो यहाँ पे वेरिएबल फैक्टर्स वो हैं जो एक टाइम पीरियड में चेंज हो पा रहे हैं, फिक्स्ड वो हैं जो उस टाइम पीरियड में चेंज नहीं हो पा रहे, है ना। तो शॉर्ट रन में कुछ फैक्टर्स वेरिएबल हैं, कुछ चेंज होंगे, और कुछ फैक्टर्स फिक्स्ड हैं जो चेंज नहीं होंगे। सर वहीं पे अगर इस ऑर्डर को पूरा करने के लिए एक साल का टाइम मिले तो एक साल में तो यार ये सब कुछ चेंज कर लूंगा मैं, land, labour, capital, raw material सब चेंज कर लूंगा। तो लॉन्ग रन एक ऐसा समय होता है जहां पे ऑल फैक्टर्स आर वेरिएबल, सारे ही फैक्टर्स वेरिएबल होते हैं, यहां पे कोई फिक्स फैक्टर होता ही नहीं है, क्योंकि फिक्स्ड नहीं रहेगा ना, हर चीज चेंज कर पाऊंगा मैं। तो शॉर्ट रन क्या होता है? शॉर्ट रन वो टाइम पीरियड होता है जिसमें आउटपुट चेंज होगा by changing only variable factors, कुछ फिक्स्ड होंगे कुछ वेरिएबल होंगे। लॉन्ग रन वो पीरियड है जिसके अंदर सारे फैक्टर्स चेंज हो जाएंगे। वेरिएबल फैक्टर्स कौन से हैं जो शॉर्ट रन में चेंज होते हैं, फिक्स फैक्टर्स कौन से हैं जो शॉर्ट रन में चेंज नहीं होते। समझ गए? देखो क्या लिखा है sir, short run refers to a period in which output can be changed by changing only variable factors. ठीक है, in short run fixed inputs जैसे प्लांट, मशीनरी, बिल्डिंग ये चेंज नहीं हो पाते।
In short run some are fixed and some are variable. Okay, अब लॉन्ग रन में कौन से तीन पॉइंट लिखोगे? It refers to a period in which output can be change by changing all the factors. इसमें सारे फैक्टर्स चेंज हो जाएंगे। लॉन्ग रन में इनफ टाइम होता है जिसमें फर्म सब कुछ एडजस्ट कर सकती है। In long run firm can change its factory size, switch to new technique, सब कुछ मैनेज हो सकता है। तो लॉन्ग रन लंबा समय का टाइम पीरियड होता है। ओके, वेरिएबल फैक्टर्स कौन से होंगे? Which can be changed in short run. ये आउटपुट के साथ डायरेक्टली चेंज हो सकते हैं, जैसे आउटपुट ज्यादा बनाना है तो रॉ मटेरियल ज्यादा, आउटपुट ज्यादा तो लेबर ज्यादा, आउटपुट ज्यादा तो पावर फ्यूल ज्यादा, कम तो ये सब कम, है ना। फिक्स फैक्टर्स कौन से होंगे? जो चेंज नहीं हो सकते, ये आउटपुट के साथ चेंज नहीं होते। आउटपुट बढ़ाने का मतलब ये तो नहीं है कि मैं प्लांट मशीनरी बढ़ा लूंगा, बिल्डिंग बढ़ा लूंगा, लैंड बढ़ा लूंगा, समय चाहिए भैया इसमें। तो ये चारों रिलेटेड है, आपको बड़े ध्यान से इनको एक साथ ही समझना है तो आपको क्लैरिटी आएगी। ओके, चलो सर। सर इसके बाद आता है प्रोडक्शन फंक्शन। कितने तरीके के होते हैं बच्चों? प्रोडक्शन फंक्शन दो तरीके के होते हैं, short run production function, long run production function. Short run किसको बोलते हैं? वेरिएबल प्रोपोर्शन को। लॉन्ग रन बोलते हैं कांस्टेंट प्रोपोर्शन को। तो शॉर्ट रन या फिर वेरिएबल प्रोपोर्शन में हम लोग क्या बोलते हैं? शॉर्ट रन में हम यही बोलते हैं कि एक ऐसा प्रोडक्शन या एक ऐसा रिलेशनशिप जिसके अंदर हम बोलते हैं कि आउटपुट तो चेंज होगा लेकिन by changing only variable factors, fix factors इस टाइम पीरियड में चेंज नहीं हो पाएंगे। देखो लिखा हुआ है short run production function refers to a situation when output is increased by changing only one input while keeping other inputs unchanged. ठीक है, as there is a change in variable input only, the ratio between different inputs tend to change at different levels of output. इसका मतलब ये हुआ चेंज तो सिर्फ वेरिएबल फैक्टर होगा तो उसके हिसाब से ही आउटपुट चेंज होगा। कांस्टेंट में क्या होता है? लॉन्ग रन प्रोडक्शन फंक्शन बोलते हैं। It is a situation in which output is increased by increasing all the inputs. इसके अंदर हम सब चेंज कर पाएंगे। ठीक है, अब हमारे पास आता है बेटा प्रोडक्ट क्या होता है? प्रोडक्ट होता है बच्चों जो टोटल आउटपुट जनरेट किया आपने, जितना आपने टोटल आउटपुट जनरेट किया उसको क्या बोलते हैं? प्रोडक्ट। ठीक है, it refers to the volume of goods produced by a firm और an industry during a specified period of time. एक टाइम में एक इंडस्ट्री या एक फर्म कितना प्रोडक्शन कर रही है, है ना। सपोज मैंने ये 100 पीस बनाए तो मेरे कितने यूनिट्स हो गए? 100 यूनिट्स, वो मेरा प्रोडक्ट है। ओके, प्रोडक्ट कितने तरीके का हो सकता है बेटा? तीन तरीके का, total product, marginal product, average product. TP, MP, AP बोलते हैं इसको। Total product, marginal product, average product. देखो सर टीपी क्या होता है? टीपी होता है कि आप टोटल कितना क्वांटिटी ऑफ गुड्स प्रोड्यूस कर रहे हो एक पॉइंट ऑफ टाइम पे या एक पीरियड ऑफ टाइम में। प्रोडक्शन में तो एक पीरियड ऑफ टाइम लगेगा, उसको हम क्या बोलते हैं? Total product. जैसे कि फॉर एग्जाम्पल देखो यहां पे लिखा हुआ है अगर एक लेबर, सपोज यहाँ पे 10 लेबर का एग्जांपल दिया हुआ है, 10 लेबर 60 केजी ऑफ राइस प्रोड्यूस कर रही है तो टोटल प्रोडक्ट 60 किलो है, ठीक है। अगर 10 लेबर ने, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, 10 लेबर ने 60 किलो का प्रोडक्शन किया तो टोटल जो है वो 60 है। नेक्स्ट होता है एवरेज। एवरेज किसको बोलते हो बच्चों? पर यूनिट। जैसे एवरेज कॉस्ट भी पर यूनिट होता था, एवरेज रेवेन्यू भी पर यूनिट होता था, एवरेज प्रोडक्ट भी पर यूनिट होता है कि भैया अगर 10 ने 60 किलो बनाया तो एक ने कितना बनाया, तो एक का कैसे निकलेगा? 60 अपॉन 10 दैट इज 6, है ना। तो इसका फॉर्मूला क्या लगाया मैंने? TP upon input, TP upon N, right. Average क्या है? It refers to the output per unit, right. जैसे 10 लोग मिलके 100 रन बना रहे हैं तो भैया एक कितने बना रहा है? 10। 20 लोग मिलके 400 रन बना रहे हैं तो एक खिलाड़ी कितना रन बना रहा है? 400 अपॉन 20। तो पर यूनिट को बोलते हैं हम एवरेज। ओके, मार्जिनल क्या होता है? मार्जिनल होता है additional. It refers to addition to total product. For example 10 labour ने 60 केजी प्रोड्यूस किया तो भैया अगर एक बढ़ा दूँ, 11 कर दूँ तो कितना एक्स्ट्रा हो गया? 64 केजी। तो हमने बोला भैया एक बढ़ाने से 4 किलो बढ़ गया, तो this is marginal product. Marginal होता है एक इनपुट बढ़ाने से कितना आउटपुट बढ़ा। तो टोटल इज कितनी टोटल क्वांटिटी प्रोड्यूस्ड है, एवरेज इज पर यूनिट कितना हो रहा है, मार्जिनल इज कि अगर एक यूनिट बढ़ाते हो तो कितना प्रोडक्शन बढ़ता है। Okay, it refers to addition to total product when one more unit of variable factor is employed. For example 10 labours बना रहे हैं 60 केजी, 11 लेबर्स बना रहे हैं 67, तो देखो ये तो 10 से 11 हुए, एक बढ़ गया, 60 से कितना हुआ 67, तो 7 का चेंज आ गया। इसको कैसे निकालते हैं? इसको निकालते हैं change in total product divided by change in quantity, right. जैसे 10 से 11 तो क्वांटिटी में तो एक का चेंज है, या एन बोल दो, delta TP upon delta N, और टोटल प्रोडक्ट में कितना चेंज है? 7 का, तो 7 अपॉन 1, 7 आंसर आ जाएगा। ओके, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, टीपी, एपी, एमपी आपको पता होने चाहिए। अब आता है बच्चों हमारे पास सबसे इंपॉर्टेंट सवाल जो एग्जाम में पूछा जाएगा, वो है law of variable proportion. Sir what is law of variable proportions? Very important, बहुत ध्यान से समझना, हर चीज बड़े ध्यान से देखना, और इसको हम समाप्त कर देंगे। अब बच्चों मैं ना हमेशा लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन की डेफिनेशन लास्ट में पढ़ाता हूं, पहले मैं समझाता हूं। तो पहले आप लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन को समझो इस शेड्यूल की मदद से।
देखो मैं आपको लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन का मतलब बता रहा हूं। लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन नाम किसका है? Short run production function. Short run production function का मतलब है कि सारे फैक्टर्स फिक्स्ड रहेंगे, एक फैक्टर चेंज होगा जिस वजह से प्रोडक्शन में चेंज आएगा, है ना। तो देखो हम, हम यहाँ पे मान रहे हैं कि हमारे पास एक फिक्स फैक्टर है, that is land, land fixed है, और आपके पास एक वेरिएबल फैक्टर है, that is labour. Labour change हो रही है, ओके। तो मैंने एक लेबर लगाई, एक लेबर ने 10 यूनिट का टोटल प्रोडक्शन करा, सही है। एक छोटा सा जमीन है मेरे पास, यहाँ पे मैं मान रहा हूं कि एक छोटी सी लैंड है मेरे पास, मैं एक फार्मर हूं, एक फार्मर लग गया और यहाँ पे 10 यूनिट्स का प्रोडक्शन हुआ, तो एडिशनल 0 से 1 10 ही आ गया, राइट। मुझे लगा यार अगर मैं एक लेबर और लगा दूं तो शायद प्रोडक्शन बढ़ के आ जाए, है ना। तो अब लैंड तो बढ़ा नहीं सकता, लैंड तो वही है, तो हम मान रहे हैं कि भैया एक लेबर और बढ़ा दो। चलो भैया हमने लेबर एक से कर दी दो। जैसे ही मैंने दो लेबर करी तो प्रोडक्शन बहुत तेजी से बढ़ा, दो करते ही 30 हो गया सीधा। मैंने एक लेबर और लगा दी यहां पे, और दो करते ही भैया एक और एक दो नहीं होते, एक और एक ग्यारह होते हैं। आप देखोगे हमेशा ही अगर दो लोग मिलके कोई काम करते हैं तो वो बहुत बढ़िया तरीके से होता है। तो हमने देखा यार टोटल प्रोडक्शन तो बहुत तेजी से बढ़ गया, एडिशनल कितना हुआ, 10 से 30, देखो 20 का एडिशनल हो गया। एक तो 10 यूनिट बना रहा था, दो लगाते ही सीधा 30 बने, तो एडिशनल कितना हो गया, 20 यूनिट्स का एडिशनल प्रोडक्शन हो गया। मुझे लगा यार वाह ये तो बहुत बढ़िया हो गया, एक और लेबर लगाता हूं। मैंने क्या करा, एक लेबर और लगा दी। अब ध्यान रखना जमीन उतनी ही है, एक लेबर और लगा दी, एक लेबर और लगाई तो टोटल प्रोडक्शन अभी भी बढ़ गया, 45 हो गया। मुझे लगा यार क्या बात है, मजा आ रहा है। पहले 10 यूनिट बन रहे थे इस जमीन से, 30 बन रहे हैं, 45 बन रहे हैं, बहुत ही बढ़िया बात है। लेकिन जब मैंने इसको ध्यान से देखा तो मैंने देखा यार एडिशनल प्रोडक्शन कंपैरेटिवली पिछली बार से कम हो गया। दो लेबर लगाई थी तो 20 हुआ था, यानी 20 का चेंज था, एक और लगाते ही 20 का चेंज और आना चाहिए था, लेकिन इस बार इतना चेंज नहीं आया। तो या तो ये लेबर इतना एफिशिएंट नहीं है, या फिर ये बातचीत में थोड़ा समय वेस्ट कर रहे हैं। हो सकता है ज्यादा बोलने वाली लेबर हो, क्या पता है टाइम वेस्ट करती हो। लेकिन मैंने इग्नोर करा, मैंने कहा छोड़ यार टोटल प्रोडक्शन तो ज्यादा है ही रही है, एडिशनल इतना नहीं बढ़ा कोई बात नहीं, टोटल तो बढ़ा ही है, 30 की जगह 45 यूनिट्स बन रहे हैं, एक लेबर और लगाता हूं। मैंने एक लेबर और लगा दी, एक लेबर और लगाई तो इस बार फिर से प्रोडक्शन बढ़ा 45 से 52, लेकिन थोड़ा सा बढ़ा, जस्ट थोड़ा सा बढ़ा। मुझे लगा यार ये क्या हो रहा है, अब प्रोडक्शन कम क्यों हो रहा है। एक लेबर और लगा दी तो प्रोडक्शन कम हो गया, इस बार सिर्फ 7 यूनिट से बढ़ा। फिर मैंने कहा एक और लगा के देख लेता हूं, क्या पता एक और आ जाए। एक और जैसी मैंने लगाई तो मैंने देखा कि टोटल प्रोडक्शन में कोई चेंज ही नहीं आया। 4 लोग भी 52 यूनिट्स बना रहे थे, 5 लोग भी 52 यूनिट्स ही बना रहे हैं, ऐसा क्यों हुआ?
ये क्या हुआ कि एडिशनल कुछ भी नहीं हुआ। मुझे लगा चलो एक लेबर और लगा के देख लेता हूं, मैंने एक लेबर और लगा दी। अब देखो लैंड पे ऑलरेडी इतने सारे लोग हो चुके हैं कि एडिशनल प्रोडक्शन हो ही नहीं रहा। मेरी लैंड की सीमा ही उतनी है, मेरे फिक्स फैक्टर की सीमा ही उतनी है। अब अगर मुझे प्रोडक्शन चाहिए ना बच्चों, फिक्स फैक्टर बढ़ाना पड़ेगा, वेरिएबल फैक्टर बढ़ाने से कुछ नहीं हो रहा, क्योंकि फिक्स्ड की जो एक प्रोडक्टिविटी थी वो खत्म हो चुकी है। भैया आपके मशीन की एक लिमिट है ना सामान बनाने की, तुम लेबर पे लेबर पे लेबर लगाते रहो, मशीन कोई ज्यादा प्रोडक्शन थोड़ी ना करने लगेगी। एक लेबर और लगाई, जहां एक लेबर और लगाई, अब लैंड की एबिलिटी तो खत्म हो चुकी थी, तो ये एक तो खाली हो गया बिल्कुल, इसने इसको भी बात में लगा लिया, इसको भी, इसको भी, इसको भी, आओ चाय पियेंगे, आओ बीड़ी पियेंगे, लग गए इस तरीके की डिस्कशंस करने में। तो अब हुआ क्या इससे, मेरा ओवरऑल प्रोडक्शन नीचे चला गया, 52 से 48 हो गया, नेगेटिव में चला गया, चार कम हो गए। तो यहां पे सीखने वाली बात जो है, लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन हमें क्या सिखा रहा है? लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन सिखा रहा है कि भैया देखो, जब आप इनिशियली एक वेरिएबल फैक्टर बढ़ाते हो तो शुरू में जो आपका टोटल प्रोडक्शन है वो बहुत तेजी से बढ़ेगा। 10 से 30 हुआ था ना, ये देखो ये टीपी का कर्व है, ये शुरू में बहुत तेजी से ऊपर जा रहा है, ऊपर जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है। एक टाइम पे ये अपने हाईएस्ट पे आ जाएगा कि भैया बस एक टाइम पे हाईएस्ट पे आ जाएगा, और उसके बाद फिर ये नीचे आने लगेगा, यानी इसके बाद अब टोटल प्रोडक्शन मेरा नीचे की तरफ चलेगा। देखो यहाँ पे टोटल प्रोडक्शन 52 से 48, और मैं लेबर बढ़ाता जाऊंगा ना तो ये और नीचे आने लगेगा टोटल, क्योंकि लैंड की कैपेसिटी खत्म हो चुकी है। अब आपको अगर प्रोडक्शन बढ़ानी है तो लैंड बढ़ानी पड़ेगी भैया, लेबर से नहीं हो रहा। वहीं पे अगर मैं मार्जिनल प्रोडक्शन को देखूं तो शुरू में तो बढ़ा, फिर कम हुआ, और कम हो गया, जीरो हो गया एडिशन, फिर नेगेटिव चला गया। तो एमपी को अगर देखो तो पहले बढ़ा, अपने हाईएस्ट पे गया, फिर गिरने लगा, गिरने लगा, गिरने लगा, फिर जीरो हो गया, उसके बाद फिर नेगेटिव पे चला गया। इसका मतलब एडिशन जो है वो हो नहीं रहा, कम हो गया है पहले से भी। तो हम यहां पे ये देखते हैं बच्चों कि तीन फेस हो गए। पहले फेस में टीपी भी बहुत तेजी से बढ़ रहा है और एमपी भी बहुत तेजी से बढ़ रहा है। इसका मतलब टोटल प्रोडक्शन भी बढ़ रहा था और एडिशनल भी बढ़ रहा था। इसको बोलते हैं इंक्रीजिंग रेट ऑफ रिटर्न। इसको क्या बोलते हैं? इंक्रीजिंग रेट ऑफ रिटर्न या फिर इंक्रीजिंग रिटर्न टू फैक्टर, कि दोनों ने मिलके लैंड और लेबर का क्या बेस्ट कॉम्बिनेशन बना, बहुत तेजी से प्रोडक्शन बढ़ा। तो ये हमारा पहला फेस होता है बच्चों। ये देखो इस फेस में दोनों ही बढ़ रहे थे, ये भी ऊपर की तरफ है, ये भी ऊपर की तरफ है, ठीक है। एमपी मैक्सिमम टीपी यहाँ से अपना कर्व चेंज करेगा। तो जहाँ से भी टीपी अपना कर्व चेंज करता है ना, थोड़ा सा बिहेवियर चेंज करता है। अभी तक तो बहुत तेजी से ऊपर जा रहा था, इस हिसाब से तो इसको यहाँ से ऐसे जाना चाहिए था ऊपर, लेकिन इसने यहाँ से थोड़ा सा कर्वेचर चेंज किया। ऐसे पॉइंट को जहाँ से टीपी अपना कर्वेचर चेंज करे, इसको बोलते हैं पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन। ठीक है, इन्फ्लेक्शन का मतलब होता है बिहेवियर चेंज होना। तो टीपी का बिहेवियर थोड़ा सा चेंज हुआ। जब मैंने एक लेबर और लगाई तो टोटल प्रोडक्शन अभी बढ़ रही है, टीपी अभी बढ़ रहा है, ऐसा नहीं है कि गिरेगा, लेकिन उस रेट से नहीं बढ़ रहा जितनी तेजी से पहले बढ़ा था। उस रेट से नहीं बढ़ रहा, बढ़ तो रहा है, उतनी तेजी से नहीं बढ़ रहा। मार्जिनल देखो एडिशनल कम हो चुका है, जितना पहले एडिशन हो रहा था उतना एडिशन नहीं हो रहा, तो मार्जिनल नीचे की तरफ जाने लगा, जाने लगा, जाने लगा, जाने लगा। फिर क्या होगा? अच्छा, इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं डिमिनिशिंग रिटर्न टू फैक्टर। फिर क्या होगा सर? सर मार्जिनल बिल्कुल जीरो हो जाएगा और टीपी अपने हाईएस्ट पे होगा। इसको ध्यान रखना, मार्जिनल बिल्कुल जीरो हो जाएगा, टीपी अपने हाईएस्ट पे होगा। दिस इज वेयर आपको प्रोडक्शन रोक देना है, बस यहाँ पे आके आपको प्रोडक्शन रोक देना है, इससे ज्यादा लेबर नहीं लगानी, क्योंकि अगर आप इससे ज्यादा लेबर लगाते हो तो मार्जिनल जाएगा नीचे नेगेटिव पे और टोटल प्रोडक्शन भी आपका गिरने लगेगा, नुकसान होगा, कोई फायदा नहीं है। तो कई बार एग्जामिनेशन में बाबू ये क्वेश्चन आता है कि सर बीइंग अ प्रोड्यूसर आप कौन से फेस में रहना पसंद करोगे, फेस वन में, फेस टू में या फेस थ्री में? फेस थ्री में तो कोई भी रहना नहीं चाहेगा, नीचे गिर रही है मेरी प्रोडक्शन कम हो रही है। कंफ्यूजन होता है बच्चों को, सर फेस वन में रहें या फेस टू में रहें। देखो बच्चों, अगर तुम फेस वन में रह गए तो आपने क्या करा फेस वन में, आपने फेस वन में यहाँ पे प्रोडक्शन रोक दी, यानी तुमने बस 30 यूनिट बनाई, उसके बाद तुम रुक गए, जबकि तुम 52 यूनिट्स तक बना सकते थे, तुम्हारी कैपेसिटी थी 52 यूनिट्स तक बनाने की। तो इसका मतलब फर्स्ट फेज में आप फुल्ली यूटिलाइज्ड नहीं थे, समझे? तो हम हमेशा कोशिश करेंगे कि हम फेज टू में जाएँ, हाईएस्ट कैपेसिटी तक जाएँ और कहां आके रुक जाएँ, जहाँ पे प्रोडक्शन कम होने लगे। तो टोटल प्रोडक्शन का ध्यान रखते हुए डिसीजन लेना है कि फेज वन में जाएँगे या फेज टू में जाएँगे। ओके, तो आपको ध्यान रखना है बच्चों कि हमारे पास अगर टीपी और एमपी का कर्व बनाने के लिए आ जाए या रिलेशनशिप बताने के लिए आ जाए तो कर्व कैसे बनेगा। देखो सबसे पहले ऐसा टीपी का कर्व होगा, ओके, जहाँ पे टीपी मैक्सिमम होगा ना बाबू, वहाँ पे एमपी जीरो होगा, यहाँ पे एमपी जीरो होगा। दूसरा आपको ध्यान रखना है कि टीपी का कर्वेचर कहाँ से चेंज हो रहा है। देखो यहाँ से टीपी का कर्वेचर चेंज हो रहा है, यहाँ से, नहीं तो यहाँ से सीधा ऊपर की तरफ जाता, तो यहाँ से एमपी का भी जो बिहेवियर है वो चेंज होगा। तो एमपी आपका इस तरीके से बढ़ेगा, अपने हाईएस्ट पे जाएगा, ये एमपी का हाईएस्ट पॉइंट है। उसके बाद फिर ये यहाँ से नीचे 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 और फिर नेगेटिव हो जाएगा। तो जब आपको टीपी और एमपी का कर्व बनाना है एग्जाम में, तो आप ऐसा फ्री हैंड कर्व भी बना के आ सकते हो। जहाँ पे कर्वेचर चेंज हुआ इसको बोलते हैं पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन। यहाँ पे ये कौन सा पॉइंट है जहाँ पे टीपी मैक्सिमम है, एमपी जीरो है। आपको यहीं पे प्रोडक्शन रोकना है। यहाँ पे ये फर्स्ट फेज कहा जाता है, ये सेकंड फेज कहा जाता है, ये थर्ड फेज कहा जाता है। पहले वाले को बोलते हैं इंक्रीजिंग रिटर्न्स क्योंकि बहुत तेजी से प्रोडक्शन बढ़ रहा है। दूसरे को बोलते हैं डिमिनिशिंग रिटर्न्स, रिटर्न आ रहा है लेकिन पहले के कंपैरेटिवली कम आ रहा है। तीसरे को बोलते हैं नेगेटिव रिटर्न कि भैया अब तो प्रोडक्शन ही गिर गया। तो बेस्ट फेस ये होता है, आपको यहाँ पे रुकना है, ठीक है। अब देखो तुम्हें कितना बढ़िया समझ में आएगा। देखो सर, सर क्या है law of variable proportion? It states that as we increase quantity of only one input keeping other inputs fixed. जब हम एक इनपुट चेंज करते हैं बाकी फिक्स्ड है। TP initially increases at increasing rate, TP पहले बहुत तेजी से बढ़ता है, देन एट डिक्रीजिंग रेट फिर थोड़ा स्लो बढ़ता है, and finally at a negative rate. Negative rate का मतलब होता है गिरने लगता है। It is also known as law of returns या law of return to factor या रिटर्न टू वेरिएबल फैक्टर, किसी भी नाम से आ सकता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में लिख के आना है, ठीक है। फिर बच्चों इसको पढ़ने से पहले कुछ अजम्पशंस हैं जो आपको दिमाग में रखने हैं। सर क्या अजम्पशंस हैं? Number one, law of variable proportion सिर्फ शॉर्ट रन में चलता है, तभी तो कुछ फिक्स्ड है कुछ वेरिएबल है। लॉन्ग रन होता तो सारे वेरिएबल हो जाते। उसके बाद सिर्फ प्रोडक्शन पे चलता है, फार्मिंग के लिए मेनली, ठीक है। उसके बाद effect of change in output due to change in variable factors can be easily determined. इसका मतलब आउटपुट में कितना चेंज हुआ इनपुट की वजह से वो आसानी से आपको पता चल जाएगा। हम ये मान के चलेंगे कि सभी वेरिएबल फैक्टर्स अपना बेस्ट दे रहे हैं। उसके बाद टेक्नोलॉजी भी हम क्या मान के चलेंगे, कांस्टेंट है। ये कुछ एजम्पशंस हैं बच्चों, ठीक है सर। टेबल हो गया, कर्व हो गया। अब देखो तीन फेसेस आए, phase one, phase two, phase three. Phase one किसको बोलते हैं? इंक्रीजिंग रिटर्न। क्यों? क्योंकि हर वेरिएबल फैक्टर से ज्यादा ज्यादा आउटपुट तेजी से बढ़ रहा है। TP increase at increasing rate और एमपी भी बढ़ रहा होता है। सेकेंड फेज में क्या होता है? Every additional variable factor add less. Additional factor add करने से थोड़ा सा कम बढ़ रहा है लेकिन बढ़ रहा है। टीपी बढ़ता है डिमिनिशिंग रेट से, एमपी फॉल होने लगता है। तीसरा कौन सा होता है? नेगेटिव रिटर्न टू फैक्टर। इसमें आपने अगर एक एडिशनल फैक्टर बढ़ाया उससे कुछ नहीं होगा, टीपी नीचे की तरफ आएगा और एमपी तो नेगेटिव चला जाएगा। थर्ड फेज में employment of additional factor causes TP to decline and MP becomes negative, इसीलिए इसको नेगेटिव रिटर्न्स बोलते हैं।
अब हम पढ़ेंगे बच्चों क्या क्या रीजंस होते हैं इंक्रीजिंग रिटर्न के, डिमिनिशिंग रिटर्न्स के और नेगेटिव रिटर्न्स के। देखो इंक्रीजिंग रिटर्न्स क्यों आ रहा होता है, पहले फेस में क्यों इतनी तेजी से चीजें हो रही होती हैं, दो दो आपको याद रखने हैं बस। ओके, सबसे पहला हम बोलते हैं अच्छा यूटिलाइजेशन हो रहा है फिक्स फैक्टर का। एक से जैसे ही मैंने दो लेबर करी तो फिक्स फैक्टर का बढ़िया यूटिलाइजेशन हो गया। एफिशिएंसी बढ़ रही है वेरिएबल फैक्टर की, एक और एक ग्यारह हो गए एक तरीके से, तो अकेला बेचारा काम नहीं कर पा रहा था, दो करे तो अब मिलके बहुत अच्छा काम कर पा रहे हैं। तीसरा indivisibility of fix factor. Indivisibility का मतलब है कि जब हमने दोनों को मिला के काम करना चालू करा तो एक ऐसा कॉम्बिनेशन बन गया फिक्स्ड और वेरिएबल फैक्टर का जो बेस्ट निकला, उसी वजह से बहुत तेजी से प्रोडक्शन बढ़ा। देखो लिखा हुआ है in the first phase fix factor तो काफी ज्यादा था जबकि वेरिएबल फैक्टर कम थे, तो जैसे ही हमने वेरिएबल फैक्टर बढ़ाया तो काफी अच्छे से उसका यूटिलाइजेशन होने लगा। वेरिएबल फैक्टर, जब हम वेरिएबल फैक्टर बढ़ाते हैं और फिक्स फैक्टर के साथ कंबाइन करते हैं तो बहुत एफिशिएंट मैनर में उसका यूटिलाइजेशन हो जाता है। तीसरे में भी यही बोल रहा है कि फैक्टर्स जब फिक्स फैक्टर कंबाइंड होते हैं वेरिएबल फैक्टर्स के साथ तो एक ऐसा कॉम्बिनेशन बनता है जो इनडिविजिबल है, जिसको अलग-अलग नहीं किया जा सकता। तो इसीलिए फर्स्ट फेज में बहुत शानदार प्रोडक्शन आ रहा होता है। सेकेंड फेज में क्या होता है बच्चों, अब बन चुके हैं वो इंपरफेक्ट सब्सटीट्यूट्स। इंपरफेक्ट सब्सटीट्यूट्स का मतलब बच्चों कब तक आप लैंड की जगह लेबर को सब्सटीट्यूट करते रहोगे, एक सीमा है ना। लैंड आपने फिक्स रखी है, labour change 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 करते जा रहे हो, आप यही नहीं समझ रहे कि भैया अब लैंड बढ़ानी पड़ेगी। तो अब यहाँ पे हम एक ऐसा पॉइंट पे आ गए हैं जहाँ ये दोनों एक दूसरे के इंपरफेक्ट सब्सटीट्यूट बन गए हैं। इंपरफेक्ट का मतलब अब आप लैंड की जगह लेबर को सब्सटीट्यूट नहीं कर सकते, लैंड ही बढ़ानी पड़ेगी। ओके, ऑप्टिमम कॉम्बिनेशन पे पहुँच चुके हो, बेस्ट कॉम्बिनेशन पे पहुँच चुके हो, अब लेबर बढ़ाने से इससे ऊपर कुछ नहीं होगा। तीसरा, ओवर यूटिलाइजेशन हो चुका है फिक्स फैक्टर्स का। फिक्स फैक्टर्स का यूटिलाइजेशन ओवर हो गया है, इतना अच्छे तरीके से हमने चला लिया है, अब इससे ज्यादा नहीं हो सकता, तो ये इसीलिए डिमिनिशिंग रिटर्न आना चालू हो जाता है। नंबर वन लिखा हुआ है diminishing return to factor occurs because fixed and variable factors are now imperfect substitutes. एक लिमिट है, जब तक आप उन उन दोनों को सब्सटीट्यूट कर सकते हो, उसके बाद नहीं होगा। Among the different combinations there is one optimum combination जहां पे टीपी मैक्सिमम है और वहां तक आप पहुँच चुके हो। आगे लिखा हुआ है as we keep on increasing the variable factor, हम एक ऐसे पोजीशन पे आ जाएँगे जहाँ पे फिक्स फैक्टर की एक लिमिट थी वो खत्म हो गई है और अब वो नेगेटिव रिटर्न्स देगा इसके बाद। ओके, लेकिन कुछ लोग तब भी नहीं सुनते, वो जाते हैं थर्ड फेज में। तो फिर क्या होगा, फिक्स फैक्टर की कमी हो जाएगी, इसीलिए नेगेटिव रिटर्न आने लगेगा। पुअर कोऑर्डिनेशन हो जाएगा वेरिएबल और फिक्स फैक्टर में, वेरिएबल बैठ के टाइम पास करेंगे, एफिशिएंसी भी वेरिएबल की कम हो जाएगी क्योंकि उनके पास लैंड ही नहीं है भाई, उस लैंड पे जितने लोग लग सकते थे वो लग गए। ओके, तो ये बच्चों हमारे पास तीसरा फेज के रीजंस आ जाते हैं नेगेटिव के। ओके, अब आता है बाबू law of diminishing returns. Law of diminishing returns को हम law of diminishing marginal product भी बोलते हैं। इसके अंदर आपको सिर्फ एमपी का बिहेवियर लिख के आना है, इसके अंदर आपको टीपी के बारे में कुछ भी नहीं लिखना। लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन में तो टीपी एमपी दोनों थे ना, उसमें हमने क्या बोला था कि टीपी तेजी से बढ़ेगा, फिर अगले में थोड़ा स्लो बढ़ेगा, फिर नीचे की तरफ आएगा। एमपी पहले बढ़ेगा, फिर नीचे आएगा, फिर नेगेटिव हो जाएगा। ये तीन फेज थे, टीपी और एमपी दोनों बताए थे, यहाँ पे सिर्फ एमपी बताते हैं। तो क्या बोल रहा है, It states that when more and more units of variable factors are employed, marginal product गिरने लगता है। बस उसके बारे में बता रहा है। एक टेबल बना देना बेसिक सी टीपी एमपी की, और एमपी को नीचे जाता हुआ दिखा देना। इसको क्या बोलते हैं, लॉ ऑफ डिमिनिशिंग रिटर्न्स। इसका एक्सप्लेनेशन देख लो। As seen in the diagram, MP falls when more and more units of variable factors are employed. This law considers only the falling phases of MP. सिर्फ फॉलिंग फेस लेता है और इंक्रीजिंग फेस को इग्नोर करता है। जो शुरू में पहला फेस था ना जब एमपी बढ़ रहा होता है उसको इग्नोर करता है, ये बस फॉलिंग फेसेस कंसिडर करता है। एलवीपी इसी का एक्सटेंशन है and considers the phase of rising MP in addition to falling MP. Law of variable proportion इसी का बड़ा भाई है, ठीक है। तो जब हमने वो पढ़ लिया तो इसमें तो कुछ है ही नहीं। इसके बाद बेटा कई बार खाली रिलेशनशिप लिखने को आ जाती है टीपी एमपी की, तो वही वाला टेबल चलेगा आपका सेम एलवीपी वाला, वही सेम कर्व चलेगा और तीनों फेसेस को डिफाइन कर देना। एक्सप्लेनेशन, जब तक टीपी बढ़ रहा है एमपी भी बढ़ रहा है, टीपी डिमिनिशिंग रेट पे बढ़ेगा एमपी गिरने लगेगा, टीपी मैक्सिमम पे जाएगा एमपी जीरो हो जाएगा, टीपी नीचे गिरने लगेगा एमपी नेगेटिव हो जाएगा। चार पॉइंट्स थे, ठीक है। इसके बाद बच्चों एक छोटा सा रिलेशनशिप आता है between AP and MP, average product और मार्जिनल प्रोडक्ट में। तो एवरेज होता है पर यूनिट। अगर आप एक पी का कर्व बनाओगे बेटा तो एपी कुछ इस तरीके से बनेगा, ये भी पहले बढ़ेगा फिर कांस्टेंट हो जाएगा फिर नीचे आने लगेगा। एमपी पहले बढ़ता है हाईएस्ट पे जाता है फिर नीचे आने लगता है। ओके, तो ध्यान रखना बच्चों एमपी के पीछे पीछे चलता है एपी। सर एमपी के पीछे पीछे चलता है मतलब देखो जब एमपी बढ़ रहा था 10 से 20 तो ये भी बढ़ रहा था, ठीक है। उसके बाद ये कांस्टेंट हो गए, दोनों कांस्टेंट हो गए, फिर ये गिरने लगा तो देखो ये भी गिरने लगा नीचे की तरफ, नीचे की तरफ, राइट। तो देखो जब तक एमपी बढ़ रहा है एपी भी बढ़ रहा है, ये गिरने लगा तो ये भी गिरने लगा, इस चीज का ध्यान रखना है। ओके चलो सर क्या लिखा है, when MP is equal to AP, AP is at its maximum. जब एमपी एपी को कट करता है तो एपी अपने मैक्सिमम पे होता है। देखो इसने कट कहां पे करा? इसने कट करा यहां पे, तो यहां पे एपी अपने मैक्सिमम पे है, है ना। देखो पंद्रह पंद्रह, एपी पंद्रह से ऊपर नहीं गया कभी। तो जब भी एमपी एपी को कट करेगा तो ये अपने मैक्सिमम पे होगा। उसके बाद क्या लिखा हुआ है, when MP is less than AP, AP falls. MP कम होता है तो एपी भी कम होता रहता है, दोनों गिरते हैं, एमपी नेगेटिव हो जाता है, एपी पॉजिटिव रहता है। ठीक है, आप ये भी लिख सकते हो when MP rises AP also rises, right. तो इस तरीके से बच्चों आप एमपी और एपी का रिलेशनशिप लिख सकते हो। और इसी के साथ लेडीज एंड जेंटलमैन हमारा प्रोडक्शन भी पूरा का पूरा रिवाइज हो जाता है। आई होप आप लोगों ने प्रोडक्शन भी बहुत अच्छे तरीके से रिवाइज कर लिया होगा मेरे साथ साथ। तो हम लोगों ने प्रोडक्शन में short run, long run, variable factor, fixed factor, law of variable factors, law of variable proportions और law of diminishing returns MP के रिस्पेक्ट में पढ़ लिया, टीपीएमपी के रिलेशनशिप, एपीएमपी के रिलेशनशिप्स। छह टॉपिक्स हैं इसके अंदर, सारे मैंने आपको बहुत शानदार तरीके से रिवाइज कराए and I am very much hopeful कि आपको क्लियर भी हो गए होंगे। बस इसी तरीके से पढ़ते रहो, रिवीजन करते रहो। आज प्रोडक्शन तैयार कर लेना, कल मिलता हूं मैं आपको, कुछ और रिवाइज कराता हूं बढ़िया, और हम चीजों को आगे बढ़ाते हैं। Alright, thank you so much everyone for joining in. I am gonna see you all super soon. Till then, see ya, take care, bye bye.